हमारे चैनल में एम फार्म के आहिस्ते आहिस्ते सारे आपको वीडियोस मिलेंगे। देखिए बी फार्मा तक तो ईजिली आपको कंटेंट अवेलेबल हो जाता है, आपको यूट्यूब पे मिलेगा, बहुत सारे चैनल्स हैं। लेकिन हमने उसी को देखते हुए हमारे चैनल में आपको एम फार्म के जैसे कि सबसे पहले हम आपको बताएंगे, अगर एम फार्म आप केमिस्ट्री से कर रहे हैं तो उन सारी चीज़ों का कंटेंट एक एक करके हम डालेंगे वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जैसे एम फार्म आपको फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में एनालिटिक में वो आपको ये जानना है कि uv visible spectroscopy क्या होता है। जैसे बी फार्मा लेवल पर तक आपने पढ़ा ही होगा कि क्या होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा ऐड करके गया है, एक्सपेंड करा है कि उस चीज़ को जाने डिटेल में, तो उसी चीज़ को हम इस वीडियो में जानेंगे। अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको सबसे पहला पढ़ना है स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी देखिए इसका डेफिनेशन देखें तो ये क्या कहता है कि branch of science that deals with the study of interaction of matter with light। That mean कि मैटर और इंटरेक्शन, मैटर कहने का मतलब कोई ड्रग और लाइट पासेस करके हम इसे डिटेक्ट करते हैं कि कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है, कौन सा मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। इसी का हम यूज करके हम अपना पूरा स्पेक्ट्रोस्कोपी इसी पे आधारित है। चाहे कोई एब्जॉर्ब कर लेता है, कोई इमल्सन कर देता है, अलग अलग चीज़ करके ये हम डिटेक्ट करते हैं। देखिए एग्जिट अगर देखें तो इसका स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होता है कि जब हम लाइट को पासेस करवाते हैं, किसी पासेस करवाते हैं प्रिज्म ग्राफ्टिंग, तो it will be disperse 7 colour, मतलब 7 कलर में अलग अलग फॉर्म होता है, जैसे कि रेड टू लेकर वायलेट। इसमें कलर बैंड से हम प्रोड्यूस करते हैं, इसी को हम कहते हैं स्पेक्ट्रम। मतलब कि अलग अलग जब हम प्रिज्म से पासेस करवाते हैं, ये मान लीजिए कोई सॉल्यूशन है, यहाँ पे कोई अननोन ड्रग कंपाउंड है, यहाँ कोई ड्रग कंपाउंड है यहाँ पे, तो फिर हम क्या करते हैं, मान लीजिए यहाँ से हम लाइट पासेस करवाएं तो ये अलग अलग मतलब कह लीजिए इंटेंसिटी का लाइट पास करेगा। लेकिन मेनली अगर हम प्रिज्म से पास करेंगे तो 7 कलर ये प्रोड्यूस करता है। इलेक्ट्रोस्कोपी का अगर देखें तो और क्या होता है कि इसका और एक डेफिनेशन देख लीजिए, तो ये फाइनली यही कहता है कि electroscopy is the branch of science deals with the study of interaction with electromagnetic radiation with the matter। That mean कि हमें दो चीज़ पढ़ना है, एक तो मैटर और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक EMR, ये कैसे काम करता है। जब भी हम किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को हम किसी मैटर के साथ इंटरेक्शन करते हैं, यहाँ देखिए तो इस चीज़ को अच्छे से समझिए। पहले अगर मान लीजिए कि एक हमने लाइट पास करा तो सेकंड वाले सतह पे जाके रिफ्लेक्शन कर गया, फिर दूसरे वाले भी क्या सेकंड वाले कर दिया। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है रिफ्लेक्ट कि फर्स्ट वाले भी लेयर पे टकराए और ये रिफ्लेक्ट कर जाए। और फिर नेक्स्ट केसेस ये हो सकता है कि एब्जॉर्ब कर जाए, यहाँ पे जो मॉलिक्यूल कंपाउंड प्रेजेंट है इसके अंदर वो एब्जॉर्ब कर ले। फिर नेक्स्ट वन हो सकता है कि ट्रांसफॉर्मेशन की ऐसा लाइट की हम पास करवाए कि ऐसा मैटर की वजह से कि एकदम बिल्कुल पास हो जाए। फिर नेक्स्ट हो सकता है स्कैटरिंग, मतलब हमने क्या करा कि कोई लाइट दिया तो ये क्या किया पूरा स्कैटरिंग मतलब बिखर गया, यही कंडीशन हो सकता है। लेकिन क्यों हो सकता है देखिए, ड्यू टू देखिए जब हम लाइट पास करवाते हैं इससे ज़्यादा कंडीशन नहीं हो सकता, चार ही केसेस हो सकते हैं, चाहे रिफ्लेक्शन हो जाए, एब्जॉर्प्शन हो या ट्रांसफॉर्मेशन या स्केलेटिंग हो जाए। क्यों होता है देखिए, रिफ्लेक्शन इनर सरफेस की वजह से हो सकता है, या स्केलेटिंग पार्टिकल जो प्रेजेंट होता है स्केलेटिंग, देखिए स्केलेटिंग क्यों होता है कि जो पार्टिकल इसके अंदर प्रेजेंट है, that mean की जो ड्रग्स है उसकी वजह से हो सकता है। एब्जॉर्प्शन इसलिए हो सकता है कि जो मॉलिक्यूल का सॉल्यूशन है वो एब्जॉर्ब कर जाए। ये तीन ही केसेस हो सकते हैं। अब देखिए अकॉर्डिंग टू बेसिस पे इसका देखिए स्पेक्ट्रोस्कोपी हमने तीन भागों में बांटा हुआ। सबसे पहले एब्जॉर्प्शन स्कोपी जो एब्जॉर्ब कर जाए, जैसे UV, NMR, x-ray, ये सारे चीज़ काम करता है किसे एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी। फिर आता है इमल्सन। इमल्सन मतलब कि किसी भी मान लीजिए कि ड्रग है, यहाँ पे अगर मान लीजिए ड्रग है तो कोई लाइट अगर हम मान लीजिए ये करते हैं, जैसे कि ग्राउंड स्टेट से जब हम एक्साइटेड स्टेट से, ये मान लीजिए एक्साइटेड स्टेट है और ये हमारा ग्राउंड स्टेट है, जब यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे एक लाइट रिलीज होता है, तो उसी को हम कहेंगे इमल्सन। इमल्सन जैसे कि AES, MES, photometry, ये सारी चीज़ आता है, ये सारे स्पेक्ट्रोस्कोपी। फिर आता है स्क्रेटिंग। स्क्रेटिंग में क्या होता है कि ट्रोबोमेट्री और निफ्रोमेट्री, ये सारी चीज़ इस कैटेगरी में आता था। मेनली जब भी हम मैटर करते हैं तो ये वाले केसेस ही होते हैं, इसके ज़्यादा केसेस नहीं हो सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, देखिए जब EMR और मैटर के जब रेडिएशन इंटरेक्शन करता है तो हमें EMR को डिटेल में जानना पड़ेगा। देखिए जब भी electromagnetic radiation consist of discrete packet, मतलब डिस्क्रीट पैकेट जो कंटेंट करता है उसको एनर्जी होता है, जिसको हम फोटॉन्स कहते हैं। फोटोन जैसे कि लाइट आप देते हैं, लाइट के किसी अगर कोई भी देखिए लाइट अगर जलाते हैं तो किसके कारण मतलब रोशनी होती है, फोटॉन्स के कारण फोटॉन्स गिरते हैं। तो ये क्या करता है, consist of an oscillating electric field, ये ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड करता है और साथ में मैग्नेटिक फील्ड भी ये क्रिएट करता है उसके साथ, और जो कि एक परपेंडिकुलर होता है ईच अनदर। यहाँ देखिए इस इमेज में देखिए, अगर कोई सोर्स ऑफ लाइट यहाँ से हम देते हैं तो ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड करता है और साथ में क्या है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्रिएट करता है। लेकिन डायरेक्शन अगर फॉरवर्ड इस तरह से रहे तो इस तरह से दो फील्ड ये क्रिएट करेगा। जब भी हमारे इलेक्ट्रॉन या किसी सोर्स में हम लाइट देंगे या रेडिएशन हम देंगे तो ये दो तरह से ये काम करता है। कुछ टर्म है जो आपको जानना जरूरी है। देखिए सबसे पहला तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी वो होता है कि एक सेकंड में कितना रेडिएशन ऑसिलेशन करता है, उसको हम डिनोट करते हैं HZ करके, 1 साइकिल पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में कितना साइकिल घुमाता है। यहाँ देखिए जैसे कि यहाँ पे अगर देखें वेवलेंथ, वेवलेंथ वो होता है कि इस वाले की यहाँ से स्टार्टिंग और यहाँ पे जो यहाँ पे देखिए इस दोनों का हम कहेंगे वेवलेंथ। वेवलेंथ निकालने के लिए हम इसका फॉर्मूला यूज करते हैं, एम्पलीट्यूड कहेंगे यहाँ पे, और ये जो हाइट कह लीजिए कितना हाइट है इसको हम कहेंगे एम्पलीट्यूड, मतलब कितना गया। इसी से ही हम निकालते हैं कि कौन सा कंपाउंड हमारे सॉल्यूशन में प्रेजेंट है और कौन सा मॉलिक्यूलर हो सकता है। कोई भी जब हम मॉलिक्यूल यहाँ पे मान लीजिए कोई ड्रग या मॉलिक्यूल हमने सॉल्यूशन पे दिया, एग्जाम्पल पे कह लीजिए ये हमारे पास सॉल्यूशन में ड्रग मॉलिक्यूल कोई भी, यहाँ से अगर हमने कोई लाइट पासेस कराई, ये जो लाइट पासेस कराई तो ये जो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, यहाँ जो ड्रग प्रेजेंट है, इसमें कितने तरह का मूवमेंट हो सकता है। अगर कोई आदमी यहाँ पे है तो कितने तरह का मूवमेंट। सबसे पहले ट्रांसलेशन एनर्जी, मतलब ट्रांसलेशन होता है, फिर वाइब्रेशन। जब इसमें हम लाइट देंगे तो ये हमारा वाइब्रेट करने लगेगा। वाइब्रेट क्यों करेगा भाई? क्योंकि एक्साइटेड स्टेट में आने लगता है, ये वाइब्रेट कर सकता है। फिर आता है रोटेशनल, जब ये वाइब्रेशन करेगा तो किसी एक्सिस पे मान लीजिए रहेगा ये, तो फिर रोटेट करेगा। फिर नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, इतने सारे एनर्जी जब किसी हम मॉलिक्यूल्स में एनर्जी देते हैं या तो फिर एक्साइटेड स्टेट में करते हैं तो इतने तरह के एनर्जी हो सकते हैं। अगर टोटल एनर्जी होती है जैसे ट्रांसलेशन, वाइब्रेशन, रोटेशनल और इलेक्ट्रिकल, मेनली हमारे पास चार एनर्जी होते हैं। किसी भी हम जब कंपाउंड में मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन निकल सकता है या तो फिर हम किसी भी एक्साइटेड स्टेट करते हैं तो ये चार तरह के एनर्जी इससे निकलता है।
बियर्स लम्बर्स लॉ कहते हैं कि किसी भी सॉल्यूशन का अगर मान लीजिए हम एब्जॉर्बेंस मतलब कि कितना कंपाउंड कोई लाइट हम अगर देते हैं तो ये जो मॉलिक्यूल इसमें प्रेजेंट होता है तो कितने एब्जॉर्ब करेगा, तो डायरेक्ट उसका डिपेंड करता है कि मॉलिक्यूलर जो एब्जॉर्बिटी कितना है, पाथ लेंथ कितना है सैंपल का, कंसंट्रेशन कितना है, ये सारी चीज़ उस पर डिपेंड करेगा। तो अगर बियर्स लॉ पहुंचे तो आप इसे लिख देंगे। कुछ वर्ड है जो कि आप विजिबल या तो फिर विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपको जानना जरूरी है। सबसे पहले आता है क्रोमोफोर। क्रोमोफोर ऐसा मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि कलर्स को निकालने के लिए, मतलब उसमें अगर मान लीजिए हमें डिटेक्ट करना है तो वो क्या करते हैं, कलरफुल निकालते हैं। जैसे कि हम लाइट पास करते हैं तो वो कलर निकालते हैं, वो मॉलिक्यूल रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उसी को हम कहेंगे क्रोमोफोर। जैसे कि एग्जाम्पल पे ले लीजिए NO2, NO, CO, ये सारी चीज़ क्या करते हैं, कलर्स निकालते हैं। जो आपको क्यों निकालते हैं, देखिए जब अपने पाए इलेक्ट्रॉन पड़े होंगे वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांजिशन करते हैं, जिसके कारण हमारे कलर्स निकालते हैं। लेकिन ऑक्सोफोर्स आते हैं दूसरा वर्ड कि ऐसा फंक्शनल ग्रुप जिसमें क्या करते हैं कि हम क्रोमोफोर्स के साथ अटैच करें तो वो क्या कर देता है कि लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है। जो हमारे पास कलर्स देते हैं, यहाँ पे मान लीजिए क्रोमोफोर्स कोई कलर देता है तो यहाँ अगर इसके साथ अटैच कर दे तो कोई कलर नहीं देगा, और साथ में क्या करता है वेवलेंथ को और इंटेंसिटी को ऑब्जर्व कर लेता है और अल्टर कर देता है वेवलेंथ को और इंटेंसिटी को ऑब्जर्व करता है। जैसे एग्जांपल पे एग्जांपल के बेंजीन, फिनोन, एनिलिन, ये अगर मान लीजिए रहे तो वहाँ पे हमारे कलर्स को प्रोड्यूस करने के लिए नहीं देता और साथ में वो एब्जॉर्ब कर लेता है। आप एग्जांपल पे देख लीजिए, अगर हमें पता है कि जब हम किसी सॉल्यूशन में, यहाँ पे मान लीजिए कोई सॉल्यूशन है और हमने यहाँ पे लाइट पासेस करा, ये हमें लाइट पासेस करा, अगर हमें यहाँ पे एब्जॉर्ब कर ले रहा है तो हमें समझेंगे कि ऑक्सोफोर है बेंजीन, और या तो फिर हो सकता है फेनिल हो सकता है, एनिलिन हो सकता है। अगर क्रोमोफोर करें तो हम इन सब चीज़ों में देखेंगे फिर एक एक करके ये कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है। तो इसी तरह से हम अपना स्पेक्ट्रोस्कोपी में कंपाउंड का डिटेक्शन करते हैं। मैंने आपको बताया कि जब भी कोई यहाँ पे प्रिज्म या तो फिर लाइट पासेस कर सकते हैं तो ये सारे एक तो हो सकता है चाहे पास हो जाए या यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाए, एक मान लीजिए कि पासेस हो जाए, फिर आता है एक कि एब्जॉर्ब हो जाए और एक होता है स्केलेटिंग हो जाए। तो मेनली चार केसेस है यहाँ पे। तो ये वाला जो हम मान लीजिए जो uv spectroscopy करते हैं जो विजिबल, वो हमारे एब्जॉर्प्शन पे काम करता है, मतलब कि यहाँ मॉलिक्यूल्स में एब्जॉर्ब कर लेता है। अगर प्रिंसिपल पूछे तो एब्जॉर्ब लिख देंगे कि स्पेक्ट्रोस्कोपी एब्जॉर्ब प्रिंसिपल पे, एब्जॉर्प्शन प्रिंसिपल पे आप काम करता है, और ये सारी चीज़ आप उसमें लिख देंगे। अगर इसमें सॉल्वेंट की बात करें कि कौन सा सॉल्वेंट हम यूज़ करते हैं, देखिए हम एब्जॉर्प्शन में जब हम विजुअल स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम यूज़ करते हैं एज ए सॉल्यूशन, जैसे कि इथाइल अल्कोहल या तो फिर हेक्सेन यूज़ करते हैं, जो कि हमारे सॉल्वेंट यूज़ करते हैं प्रिपरेशन के लिए। अब देखते हैं विजुअल जो स्पेक्ट्रोस्कोपी में कौन कौन से कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं। सबसे पहले आता है सोर्स। सोर्स मतलब कि लाइट, यहाँ पे देखिए कि लाइट सोर्स। उसके बाद फिर था फिल्टर एंड मोनोक्रोमेटर। मोनोक्रोमेटर क्या करते हैं इसलिए क्योंकि जो अलग अलग लाइट पासेस करके देखेंगे कि कौन सा इंटेंसिटी का लाइट एब्जॉर्ब करता है, उसी से हम अपना मॉलिक्यूलर कंपाउंड डिटेक्ट करते हैं। फिर आता है सिंपल कंपार्टमेंट, उसके बाद नेक्स्ट आता है डिटेक्टर, फिर रिकॉर्डर। डिटेक्टर मतलब यहाँ पे डिटेक्ट कर लेते हैं कि कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है, कितना इंटेंसिटी का है। फिर डिस्पेंसर जो रिकॉर्डर मतलब कंप्यूटर लगा रहता है उसमें रिकॉर्ड कर लेता है ये किस टाइप का कंपाउंड उसमें प्रेजेंट है।
5 बेसिक ऑप्टिकल कंपोनेंट या तो फिर इंस्ट्रूमेंट। देखिए सबसे पहले हम सोर्स लाइट का यूज़ करेंगे तो ऐसा रेडिएशन जो कि वेवलेंथ रेंज दे, जो कि विजिबल हो। फिर आता है वेवलेंथ सेलेक्टर, मतलब कितना सेलेक्ट होना चाहिए। फिर सैंपल कंटेनर, फिर डिटेक्टर और सिंगल प्रोसेस, ये सारी चीज़ हम उसमें यूज़ करते हैं। कब? जब हम विजिबल uv visible spectro use करते हैं। लाइट सोर्सेज की बात करें तो ये मेनली हमारे पास ये सारे lights use है, deuterium, hydrogen, tungsten, according to हम यूज़ करते हैं। फिर वेरिएबल रेडिएशन सोर्स करते हैं, अगर मान लीजिए यहाँ radiation source light UV radiation करते हैं, लेकिन वेरिएबल अगर करें तो टंगस्टन लाइट या मर्किन लाइट या कार्बोनिन लाइट लैम्प का हम यूज़ करते हैं as a source light. Source light use करने के बाद ही तो वो लाइट निकलता है। लाइट निकलने के बाद फिर हम उसे स्प्लिटिंग कर लिया तो फिर प्रिज्म के द्वारा अलग अलग फिर लाइट से हम पासेस करवाते हैं सॉल्यूशन के भीतर से। वेवलेंथ सेलेक्टर ये कह लीजिए कि उतना वेवलेंथ देता आउटपुट, जैसे wavelength selector output है लिमिटेड नैरो, मतलब limited narrow continuous group of wavelength is called band, मतलब एक बैंड में वो करे और एक कंटिन्यूसली ग्रुप उसमें दे वेवलेंथ में। ऐसा नहीं कि वेवलेंथ देते अगर हम वेवलेंथ में तो बहुत ही ज़्यादा अगर स्प्लिटिंग हो रहा तो ऐसा नहीं चाहिए। उसके लिए हम यूज़ करते हैं फिल्टर या तो फिर मोनोक्रोमेटर। फिल्टर का यूज़ करें तो फिल्टर दो तरह के होते हैं, एक इंटरफेरेंस, एक होता है एब्जॉर्प्शन फिल्टर। नेक्स्ट देखें तो मोनोक्रोमेटर। मोनोक्रोमेटर क्रोमेटर जब भी यूज़ करते हैं मतलब किसके लिए, कलर्स के लिए आता है क्रोमेटर। इसके लिए हम दो यूज़ करते हैं, एक प्रिज्मिंग या तो फिर ग्राफ्टिंग। ये सारी चीज़ हम यूज़ करते हैं मोनोक्रोमेटर की। इससे ही हमारे लाइट पास करते हैं। एक तो सोर्स लेते हैं, उसके बाद फिर हम वेवलेंथ सेलेक्टर करते हैं, उसके बाद फिर हम मोनोक्रोमेटर से पास करवाते हैं। इंस्ट्रूमेंटल में फाइनल आता है हमारे पास डिटेक्टर। डिटेक्टर मतलब डिटेक्ट करता है कि light passes through the sample, we want to able detect and measure the result light, मतलब कितने इंटेंसिटी का लाइट हमारे एब्जॉर्ब करा सॉल्यूशन में और कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है, डिटेक्टर वो हमें बता देता है। देखिए इसमें हमें सिंगल से मतलब पता चलता है कि कितना मैग्नीट्यूड है, कितना एम्पलीट्यूड है, कितना वेवलेंथ है, उससे ही हम उसे डिटेक्ट करते हैं कि कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है। ये मेनली हम तीन तरह के यूज़ करते हैं डिटेक्टर, जैसे कि barrier cell layer, photo emission cell detector या तो फिर मल्टी प्लेयर यूज़ करते हैं, फोटो मल्टीप्लेयर, ये सारी चीज़। इसका समरी देखें तो इसका देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, रीजन देखें। रीजन में दो तरह के होते हैं, अल्ट्रावायलेट एक विजिबल। अगर हम ड्यूटेरियम विजिबल अल्ट्रावायलेट में करते हैं ड्यूटेरियम लैंप का यूज़ करते हैं, अगर विजिबल तो टंगस्टन लाइट में। अगर हम मान लीजिए ये विजिबल पढ़ रहे हैं तो क्या करेंगे हम टंगस्टन लाइट का यूज़ करेंगे। ग्लास है, अगर प्लीज होल्डर किसका यूज़ करें हम ग्लास एक्वाटिस। और डिटेक्टर यूज़ करते हैं हम फोटो ट्यूब, पीएम ट्यूब या तो फिर डायोड एरे। ये थे पूरा आपका डिटेक्टर या तो फिर कह लीजिए किस तरह से ये काम करता है और कौन कौन से हम यूज़ करते हैं, कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट। अगर आए तो सबसे पहले आप इसे डिफाइन करेंगे, प्रिंसिपल लिखेंगे। पहले तो uv अगर पूछ ले uv visible spectrum तो पहले उसके बारे में लिखेंगे, उसके बाद फिर हम उसे प्रिंसिपल लिखेंगे, फिर उसका हम इंस्ट्रूमेंटेशन लिखेंगे, उसके बाद फिर इसे आहिस्ते आहिस्ते हम इसे डिफाइन कर देंगे। देखिए जब हम किसी भी सॉल्यूशन को हम डिटेक्ट करते हैं तो उसमें मान लीजिए एक तो होता है सिंगल, यहाँ पे मान लीजिए कोई एक सिंगल कंपाउंड का कोई ड्रग पड़ा हुआ कोई ड्रग और हम इसमें लाइट प्रोसेस करते हैं और इसे हम डिटेक्ट करते हैं। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि इसमें बहुत सारे, अगर मान लीजिए बहुत सारे मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, उस केस में हम किस तरह का मेथड यूज़ करते हैं, तो वही हमें जानना है कि किस तरह से मेथड करते हैं। अगर हमारे पास डिफरेंट मेथड यूज़ करते हैं जो कि हमारे पास मल्टी कंपार्टमेंट एनालिसिस, मतलब कि इसमें जो ड्रग प्रेजेंट हो अलग अलग प्रेजेंट हो सॉल्यूशन में, तो उसके लिए हम कौन कौन से साइमल्टेनियस इक्वेशन मेथड यूज़ करते हैं, एब्जॉर्प्शन रेशियो मेथड करते हैं, एब्जॉर्प्शन मतलब कि कितने कौन रेशियो में प्रेजेंट हो, फिर ज्योमेट्रिकल करेक्शन मेथड, फिर ऑर्थोगोनल पॉलीनोमियल मेथड यूज करते हैं, फिर डेरिवेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी, फिर डिफरेंशियल स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ते हैं, फिर स्पेक्ट्रोमेट्री यूज करते हैं या तो फिर स्पेक्ट्रोस्कोपी कह लीजिए। इन दोनों को हमारे सिलेबस में थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। डेरिवेटिव, जैसे डेरिवेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी या तो फिर फोटोमेट्री भी कह सकते हैं। फोटोमेट्री हम इसलिए कहते हैं स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री क्योंकि इसका हम लाइट का यूज़ करते हैं। देखिए इसका पर्पस क्या होता है कि वाटर टू एनालिसिस किसका करते हैं, chemical structure to electro transition. देखिए केमिकल स्ट्रक्चर को हम किस में कन्वर्ट कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन में। मान लीजिए ये सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन से लाइट जो प्रोसेस होता है ये सॉल्यूशन के हिसाब से जैसे एब्जॉर्बेंस होता है उससे ही हम डिटेक्ट कर लेते हैं। ये सिचुएशन जैसे analytic situation in the mixture of contribution interference the observation, मतलब कि इस मिक्सचर में अलग अलग जो कंपाउंड रहता है उसके हिसाब से हम डिटेक्ट करते हैं। इसी मैनिपुलेशन डाटा को हम कहते हैं डेरिवेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी। मतलब इस वाले जो डेटा को कन्वर्ट कर दिया किसमें, इलेक्ट्रॉनिक, मतलब कि ये हमारे पास मैटर को कन्वर्ट कर लिया किसमें, हम इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजेक्शन में। तो अलग अलग देगा, अगर अलग अलग कंपाउंड है तो अलग अलग ऑब्जर्वेशन देगा, अलग अलग लाइट ऑब्जर्व करेगा, उससे ही हम डेरिवेटिव करके हम अपना डिटेक्ट करते हैं कि कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट है। डिफरेंट स्कोपी बिल्कुल उस तरह मिलता जुलता होता है कि जैसे कि आपने डेरिवेटिव में पढ़ा। डिफरेंट स्कोपी मतलब इसमें अलग अलग compound, it is use for demonstration ionization of chromophore leading the identification to and quantitation of various component in mixture. मतलब कि अलग अलग मिक्सर को हम डिटेक्ट करते हैं कि कौन कौन से मिक्सर में मतलब प्रेजेंट है कौन कौन सा कंपाउंड। देखिए इसका मिक्सर का अगर मान लीजिए ये वाले सैंपल पे इस वाले ग्राफ को देखिए और फिर समझ में आ जाए। यहाँ पे मान लीजिए कोई सॉल्यूशन और ग्राफ हमने बना दिया, कोई लाइट पासेस करा तो कोई इस तरह से जा रहा है ए, कोई बी जा रहा है इस तरह से, तो यहाँ पे इस वाले ग्राफ अलग होगा। मान लीजिए यहाँ पे कोई अलग कंपाउंड होगा, यहाँ पे कोई अलग कंपाउंड होगा, तो इसी का हम यूज़ करते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी करके, इसका अलग अलग पीएच और बफर मेंटेन करके फिर हम डिटेक्ट करते हैं कि कौन सा कंपाउंड हमारे प्रेजेंट है इस सॉल्यूशन में। इस वीडियो में हम जाना कि M.Pharm के जो केमिस्ट्री फर्स्ट यूनिट में आपको है विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि IR spectroscopy क्या होता है। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।